Hello everyone, welcome back to our YouTube channel Peehu and Rudra corner. आज की क्लास में हम देखेंगे क्लास फर्स्ट के बच्चों के लिए इंग्लिश वर्कशीट, और इस वर्कशीट के थ्रू आप बच्चों को एनुअल एग्जाम्स की प्रिपरेशन अच्छे से करा सकते हैं। तो इस टाइप की अदर वर्कशीट्स देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर लें, साथ ही बेल आइकन भी प्रेस कर लें ताकि आने वाली जो भी videos हैं उनका नोटिफिकेशन आपको मिल पाए। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं। So our first question is here, write these words in alphabetical order. तो बच्चों को हम क्लास वन में Ukg क्लास में भी हम अल्फ़ाबेटिकल ऑर्डर जो है बच्चों को सिखा देते हैं। तो कुछ यहाँ वर्ड्स दिए गए हैं, इन वर्ड्स को बच्चों को अल्फ़ाबेटिकल ऑर्डर में अरेंज करने हैं, जैसे कि rat, ant, kite, mango, ball. तो इन सारे वर्ड्स को हम अल्फ़ाबेटिकल ऑर्डर में अरेंज करेंगे। तो सबसे पहले हमारा क्या आता है, ए। तो A for ant, A N T, ant. Next A के बाद आता है बी, तो हम देखेंगे बी से कोई वर्ड यहाँ पर है, तो बी फॉर बॉल, इसको भी हम यहाँ फिल कर देंगे। नेक्स्ट बी के बाद सी आता है, सी यहाँ पर नहीं है। D E F G H I J K, K for kite, K I T E, kite. K के बाद क्या आता है, K L M, M for mango, M A N G O, mango. Next M के बाद N O P Q R, R, R for red. Same इसी टाइप से हम नेक्स्ट लाइन भी करेंगे, lion, girl, car, fox, egg. तो इन सारे वर्ड्स को हम अल्फ़ाबेटिकल ऑर्डर में अरेंज कर लेंगे। तो सबसे पहले हमारा क्या आता है, ए। तो ए फॉर यहाँ पर कुछ भी नहीं दे रखा है। नेक्स्ट है बी, बी फॉर भी नहीं दिया है। सी, सी फॉर कार, तो इसको हम यहाँ लिख लेंगे। नेक्स्ट सी के बाद आता है डी, तो यहाँ पर इस लाइन में हमें डी भी नहीं दिख रहा है। डी के बाद ई, एग। नेक्स्ट ई के बाद आता है F, F for fox. F के बाद क्या आता है, G, G for girl. Next G H I J K L, next है एल, एल फॉर लॉयन। तो इस तरह से आप बच्चों को अल्फाबेटिकल ऑर्डर सिखा सकते हैं। Now the next question is write V for vowels and C for consonants. बच्चों को हम वॉवल्स एंड कॉन्सोनेंट्स अच्छी तरह से क्लास वन में सिखा देते हैं। इवन हम Ukg क्लास में भी वॉवल एंड कॉन्सोनेंट का कॉन्सेप्ट जो है वो क्लियर कराते हैं। तो क्लास वन में बच्चों को हमें वॉवल एंड कॉन्सोनेंट अच्छे से क्लियर कराने होते हैं। जैसे कि यहाँ पर दिया है हमें एलिफेंट, तो हमें यहाँ पर लिखना है अगर जो भी वर्ड वॉवल से स्टार्ट हो रहा होता है तो उसके सामने हम क्या लिखेंगे, वॉवल वर्ड मीन्स we लिखेंगे, और जो भी वर्ड कॉन्सोनेंट से स्टार्ट हो रहा है तो वो कॉन्सोनेंट वर्ड है तो उसको हम सी लिख देंगे। जैसे कि एलिफेंट है तो एलिफेंट क्या है, एलिफेंट में ई क्या है हमारा वॉवल है, तो यहाँ पर हम वी लिखेंगे। नेक्स्ट क्लॉक, सी क्या है, कॉन्सोनेंट है, तो यहाँ पर हम सी लिखेंगे। नेक्स्ट है इग्लू, आई क्या है हमारा वॉवल, नेक्स्ट है फैन, एफ हमारा कॉन्सोनेंट है, बी भी कॉन्सोनेंट है एंड ई, ई क्या है? वॉवल। तो इस तरह से भी आप बच्चों को वॉवल एंड कॉन्सोनेंट की प्रैक्टिस करा सकते हैं। Now come to the next question, underline the naming words. तो यहाँ पर बच्चों को नेमिंग वर्ड्स अंडरलाइन करने हैं। जो भी नेमिंग वर्ड्स हैं वो यहाँ पर हमें अंडरलाइन कर देने हैं। जैसे कि फर्स्ट सेंटेंस है a pilot flies an aeroplane. तो यहाँ पर हमारे क्या क्या नेमिंग वर्ड्स हैं? पायलट एक नेमिंग वर्ड है और एरोप्लेन भी एक नेमिंग वर्ड है। पायलट एक पर्सन है और एरोप्लेन क्या है? एक थिंग है। नेक्स्ट लाइन देखेंगे, the monkey sat on the ball. तो यहाँ पर हमारा कौन सा नेमिंग वर्ड है? मंकी। कैसा नेमिंग वर्ड है? एनिमल। नेक्स्ट देखेंगे, the dog is an animal. तो डॉग क्या है? एक नेमिंग वर्ड है और ये भी हमारा क्या है? एनिमल। तो इस तरह से भी आप बच्चों को नेमिंग वर्ड की प्रैक्टिस करा सकते हैं। Now come to the next question, tick the correct option A और एन। वैसे तो हमने बच्चों को ए और एन की प्रैक्टिस कई बार कराई हुई है, लेकिन इस बार मैंने थोड़ा सा डिफरेंट मेथड लिया है ताकि बच्चों को यहाँ पर चूज करने का यहाँ पर ऑप्शन मिले। जैसे कि दिस इज एन एरोप्लेन और अ इग्लू। तो यहाँ पर जो भी करेक्ट वर्ड है उसको टिक करना है। जैसे कि दिस इज एन एरोप्लेन, तो इसको हम टिक कर देंगे और अ इग्लू क्या है? गलत है, इसको हम क्रॉस कर देंगे। Next, I saw an monkey और अ जेब्रा। करेक्ट आंसर यहाँ पर क्या होगा? I saw a zebra in the zoo, क्योंकि जेड क्या हमारा कॉन्सोनेंट है ना, तो हम कॉन्सोनेंट के साथ क्या ए का यूज़ करते हैं और यहाँ पर एम भी हमारा कॉन्सोनेंट है तो यहाँ पर हमने एन का यूज़ किया है, तो ये क्या है? ये गलत है, इसको हम क्रॉस कर देंगे। नेक्स्ट देखेंगे, देयर इज अ रैट और an cat under the table. तो there is a rat correct word है और एन कैट क्या है? रॉन्ग वर्ड है, इसको हम क्रॉस कर देंगे। नेक्स्ट देखेंगे, Ankit is drawing an tree और अ काइट। तो Ankit is drawing a kite, a kite क्या है? करेक्ट वर्ड है। एन ट्री क्या है? रॉन्ग वर्ड है, इसको हम क्रॉस कर देंगे। तो इस तरह से भी आप बच्चों को ए और एन की प्रैक्टिस करा सकते हैं। Now the next question is write the plural of these words. तो यहाँ पर कुछ वर्ड्स दिए गए हैं, इन सभी वर्ड्स के बच्चों को प्लूरल वर्ड्स लिखने हैं। जैसे कि कप, कप का मोर देन वन क्या होगा? Cups. Box, boxes. Mango, mangoes.
Spoon, spoons, bottle, bottles, sister, sisters, room, rooms, house, houses. तो इस तरह से बच्चों को यहाँ पर एस एंड ई एस का यूज़ करना था। जैसे कि कप, तो कप में हमने एस यूज़ किया, बॉक्स में ई एस, तो एस और ई एस का यूज़ करके प्लूरल वर्ड्स यहाँ पर फॉर्म करना। Now the next question is match the following. तो यहाँ पर कुछ जेंडर्स दिए गए हैं, मेल जेंडर को फीमेल जेंडर से मैच करना है या फिर फीमेल जेंडर को मेल जेंडर से मैच करना है। जैसे कि बुल, तो बुल का फीमेल क्या होता है? Cow, husband, wife, boy, girl, tiger, tigress. Next one is hen. Hen का मेल क्या होता है? Rooster, aunt, uncle, princess, prince, man, man का वीमेन। तो इस तरह से आप बच्चों को मिक्स एंड मैच करके यहाँ पर practice. Now the next question is put the correct word in the correct order to form sentence.
करा सकते हैं।
तो यहाँ पर जो भी सेंटेंस दिया गया है इसको करेक्ट ऑर्डर में हमें लिखना है। जैसे कि लिखा है green scarf is this a, तो इसको हम करेक्ट ऑर्डर एक फॉर्म करेंगे, this is a green scarf, इस तरह से। नेक्स्ट सेंटेंस देखेंगे, माई दैट काइट इज, तो करेक्ट सेंटेंस क्या बनेगा यहाँ पर? दैट इज माई काइट, इस तरह से। नेक्स्ट सेंटेंस है ब्यूटीफुल आर दोज फ्लावर्स, तो those flowers are beautiful, beautiful. तो इस तरह से आप बच्चों को सेंटेंसेस फॉर्म करना सिखा सकते हैं। Now the next question is match the following. तो यहाँ पर मैचिंग करनी है। जैसे कि यहाँ पर फर्स्ट जो सेंटेंस है आई ब्रश, आई ब्रश, तो यहाँ पर इससे जो भी सेंटेंस मैच हो रहा है उससे हमें मैच करना है। जैसे कि I brush my teeth every day, we read story books, I drink milk in the morning, the pigeon sits on the tree. तो यहाँ पर बेसिकली क्या किया गया है, कुछ सेंटेंसेस हैं वो अधूरे हैं तो उनके करेक्ट सेंटेंस से उन्हें मैच करना है। तो यहाँ पर कुछ डूइंग वर्ड्स भी दे रखे हैं तो उनकी भी प्रैक्टिस हो रही है, साथ में बच्चे जो सेंटेंसेस हैं करेक्ट सेंटेंस से मैच करना भी सीख रहे हैं। Now the next question is write opposite words with the given help. तो यहाँ पर कुछ अपोजिट वर्ड्स हैं बच्चों को फिल करने हैं। अगर बच्चों को स्पेलिंग लर्न है तो ये बहुत अच्छी बात है, अगर नहीं लर्न है तो उसके लिए यहाँ पर हेल्प दी गई है, बच्चे यहाँ से हेल्प से जो भी वर्ड्स हैं वो कंप्लीट कर सकते हैं। जैसे कि फर्स्ट है हार्ड, तो हार्ड का अपोजिट क्या होता है?
Soft, S O F T, soft. Next first, तो फर्स्ट का अपोजिट होता है लास्ट। नियर, नियर का फार। ओल्ड, ओल्ड का होता है new. High, low. Clever, foolish. तो इस तरह से आप बच्चों को अपोजिट वर्ड्स की भी प्रैक्टिस करा सकते हैं। आप यहाँ लिखने की जगह मैचिंग दे सकते हैं, टिक करने के लिए दे सकते हैं। मैंने कई सारी वर्कशीट्स इसके लिए शेयर की हुई हैं, आप जो पहले की वर्कशीट्स हैं उनको देख सकते हैं। तो ये थी आज की वर्कशीट। आज की वर्कशीट आपको कैसी लगी? I hope informative and helpful लगी हो। और वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक करना, शेयर करना और साथ ही बेल आइकन भी प्रेस कर लेना ताकि आने वाली जो भी videos हैं उनका नोटिफिकेशन मिल पाए। और साथ ही आप कमेंट भी करना नेक्स्ट वर्कशीट में किस सब्जेक्ट की शेयर करूं। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए bye bye and take care.